हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back Marvel contest of champion के एक और नए एक्ट एपिसोड में। आज हम करने वाले हैं 6.3.5 को कंप्लीट, जिसमें कि हमारा बॉस फाइट है मिस्टीरियो के साथ में, जो कि काफ़ी अनोइंग होता है। आप लोगों को पता ही है, इसका स्पेशल वन पे आप इसे मार नहीं सकते हो, स्पेशल टू मिस करता है। लेकिन मैं ये टीम टीम यही रखने वाला हूँ। कौन सा पाथ मैं चूज़ करने वाला हूँ वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। अभी अभी क्वेस्ट में एंटर कर दिया है, जो पाथ चूज़ करूँगा आप लोगों को पता चल ही जाएगा। नोड्स क्या है इस पाथ पर वो भी हम चेक करेंगे और उसी हिसाब से फाइट्स भी करेंगे। टीम में यही रखने वाला हूँ। और जहाँ तक मुझे लगता है मुझे चैंपियन स्वैप करने का ऑप्शन आएगा, बट मैं सोच रहा हूँ कि नहीं करूँ। Let's see, देखते हैं क्या होता है। ये पूरा पाथ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, पूरा का पूरा पाथ मैं ब्लैक विडो क्लैरवॉयंट से ही लड़ने वाला हूँ, क्योंकि यही एक चैंपियन है जो इस पाथ को सूट करेगी, क्योंकि इसमें रेज लगा है। अगर पाँच फ्यूरीज मिल गई तो क्या होगा, वो अनब्लॉकेबल हो जाएगा डिफेंडर, और यहाँ पे नलीफाई इफेक्ट जो है 95% फेल हो जाएगा, और the defender is immune to ability accuracy, तो एबिलिटी एक्यूरेसी भी नहीं गिरा सकते हैं। हम कुछ बूस्ट यूज़ करने वाले हैं, यहाँ पे बूस्ट लगा लेते हैं पहले। बूस्ट मैं इसलिए लगाना चाहता हूँ क्योंकि एक ही चैंपियन से मैं पूरी पाथ फाइट करने वाला हूँ, और मैं चाहता हूँ यहाँ पे कि इसका डैमेज जो है ज़्यादा से ज़्यादा हो, जल्दी से जल्दी फाइट कंप्लीट हो और इससे डैमेज भी कम मिले, तो इसलिए हेल्थ बूस्ट भी हम लगाएंगे, चैंपियन बूस्ट भी लगा चुके हैं, अटैक बूस्ट भी लगा चुके हैं, तो तीनों बूस्ट हमने लगा लिए हैं। इसी के साथ मैं पूरी की पूरी फाइट करने वाला हूँ। चलो जल्दी से फाइट करते हैं। ल्यूक केज है सबसे पहले डिफेंडर, इसको अनडिस्ट्रक्टेबल चार्ज होता है स्टार्टिंग में, मैं चाहता हूँ ये अनलिफाई करे। तो फाइट शुरू हो गई है ल्यूक केज के साथ में। अब यहाँ पे हमें ये प्रॉब्लम आएगी कि बंदा बार बार फ्यूरीज तो गेन करेगा, या अगर पांच फ्यूरी से ज़्यादा इसने गेन किया तो ये अनब्लॉकेबल होगा पूरी की पूरी फाइट में, जब तक इसकी फ्यूरीज कम नहीं होंगी। और वो ही काम करने के लिए मैंने ब्लैक विडो क्लैरवॉयंट को लाया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दो फ्यूरीज इसे आ चुकी है। पाँच परसेंट सिर्फ नलीफाई करेगा, 95% यहाँ पे नलीफाई जो है वो फेल होने वाला है, तो इसलिए इस चीज़ का भी ध्यान रखना होगा। अनडिस्ट्रक्टेबल वापस आ रहा है इसका, एंड यहाँ पे तीन चार फ्यूरीज हो चुकी हैं इसकी, वापस से अनडिस्ट्रक्टेबल आ चुका है इसका। लेट्स वेट. एंड अब इसके बाद चार फ्यूरी है, पांच फ्यूरी आ चुकी है। आप लोगों ने देखा यह अनब्लॉकेबल हो चुका है रेज नोड की मदद से। जब तक नलीफाई नहीं होगा फ्यूरी तब तक ये बंदा अनब्लॉकेबल ही रहेगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे बूस्ट भी यूज़ किए थे। बहुत ही आसानी से फाइट कंप्लीट हुई। चलते हैं नेक्स्ट फाइट में। तो गाइस फाइट यहाँ पे है डॉग हॉक के साथ में। आप सभी लोगों को पता है जब भी इसे नॉकआउट करेंगे इस पे एक शील्ड आएगा जो कि ऑटो ब्लॉक करेगा, प्लस हमें डैमेज भी रिफ्लेक्ट करेगा कुछ परसेंट। लेकिन हमें इसे नॉकआउट नहीं करना है, हम इसको कॉम्बोज देंगे, हम अपना स्पेशल टू फेंकेंगे ब्लीड पे, ताकि हम पहले मैं सोच रहा था यहाँ पे हेलफायर पे चले जाते हैं, यहाँ तो आ, गलती से मैंने यहाँ पे ब्लीड पे ही छोड़ दिया यार। एनीवे कोई नहीं, हमने यहाँ पे नॉकआउट किया है इसे, जिसकी वजह से इस पर शील्ड आया है। जब तक ये शील्ड गायब नहीं होगा तब तक हम इसे मारने वाले बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ पे तो ये स्पेशल टू फेंक दिया इसने, यहाँ पे मिस हो जाएगा सारे के सारे। आ, मेरे पास निक फ्यूरी होता तो सही था, टेन चार्जेस के बाद में मिस भी नहीं होता है। एनीवे कोई नहीं, यहाँ पे थोड़ा टाइम और एक और बार पैरी अगर कर लेता हूँ इसको देन इसको हम थ्रो कर सकते हैं, मार सकते हैं। अब मारते हैं, इसने ओपनिंग दे दी अपना हैवी छोड़ के एंड यहाँ पे स्पेशल टू रेडी हो चुका है मेरा पॉइजन पे आ चुका हूँ मैं। यहाँ पे मैं हेल्थ फायर पे जाऊँगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसे डैमेज प्रोवाइड हो एंड जल्दी से जल्दी ये फाइट कंप्लीट हो। दस परसेंट पहुँचा दी हेल्थ मैंने इसकी एंड यहाँ पे शील्ड वापस से एक्टिवेट हो चुका है। जो कि अब हम इसे मार नहीं सकते हैं तो कोशिश यही करनी है टाइम वेस्ट करो ताकि इसका जो शील्ड का टाइम है वो वेस्ट हो एंड अब इसे हम मार सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हो आप लोग, बहुत ही आसानी से फाइट भी कंप्लीट हुई। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइस फाइट है नाइट थ्रेशर के साथ में तो नोड बिल्कुल सेम है, पूरे पाथ में नोड सेम है यहाँ पे। बस हमें यही ध्यान रखना है इस बंदे को रेज पाँच अगर रेज की मदद से अगर इसे पाँच फ्यूरीज मिल जाती है तो ये अनब्लॉकेबल हो जाएगा। मतलब इसके बेसिक अटैक मीडियम अटैक इसके स्पेशल अटैक सारे के सारे अनब्लॉकेबल होने वाले हैं। हैवी अटैक सब अनब्लॉकेबल होगा। हमको वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसलिए मैं सिर्फ और सिर्फ निक ये ब्लैक विडो को ही लेके आया हूँ यहाँ पे फाइट करने के लिए। पूरा पाथ मैं इसी से कंप्लीट करने वाला हूँ। मेरे पास दूसरा कोई मिस्टिक का अच्छा चैंपियन नहीं है। अभी अभी डूम मिला है, उसे अभी भी मैंने रैंक अप ज़्यादा तो किया नहीं है। रैंक थ्री मैक्स आउट है शायद से वो, जहाँ तक मुझे पता है। यहाँ पे मैं पहुँच गया हेल फायर पे एंड मेरे को अब स्पेशल थ्री फेंकना है। यहाँ पे मैं कॉम्बो फेंकने वाला हूँ। उसके बाद में स्पेशल थ्री हमारा आ गया है यहाँ पे हेल फायर का। लेट्स सी देखते हैं 51 परसेंट पे है इसकी हेल्थ, सिक्सटी वन था सॉरी, 58 परसेंट हेल्थ हो गई है, तीन परसेंट हेल्थ यहाँ पे हमने इसकी चुराई है। एनीवे कोई नहीं, अभी देखते हैं हम क्या हो सकते हैं। यहाँ पे मैं कर्स ऑफ हेल फायर पे सोच रहा हूँ रहूँ ताकि special two curse of hell fire पे फेंकूँ एंड जल्दी से जल्दी ये फाइट कंप्लीट हो। लेट्स सी देखते हैं क्या होता है। एक फ्यूरी है इस बंदे के पास तो डैमेज भी इसका इंक्रीज हो चुका है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। हिट रिसीव नहीं करनी है, हिट रिसीव्ड होगी तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। एंड यहाँ पे मैंने स्पेशल टू फेंका है हेल फायर का एंड सेवन परसेंट हेल्थ रह गई है इसकी। लेट्स सी देखते हैं इसका स्पेशल टू पहले इवेड करते हैं। स्पेशल टू काफ़ी आसान है इसका इवेड करना स्पेशल वन के मुकाबले। एंड यहाँ पे मैं पहुँच गया हूँ एंड ये फाइट बहुत ही आसानी से कंप्लीट हुई। गाइस चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइस फाइट है केबल के साथ में। अब हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि केबल को जब भी ब्लीड लगेगा ये बंदा हमें डीजनरेशन देगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इसलिए हम कर्स ऑफ हेल फायर पे सोच रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा रहे। प्लान मेरा यही है कर्स ऑफ हेल फायर का स्पेशल टू मारूं ताकि इसको ज़्यादा एनर्जी डैमेज, फिजिकल डैमेज दोनों का दोनों एक साथ हो। एंड यहाँ पे मैं कर्स ऑफ हेल फायर पे पहुंच चुका हूँ, मेरा स्पेशल टू रेडी हो चुका है। यहाँ पे थ्रो करने का टाइम, अरे स्पेशल थ्री बन गया। Let's see special three throw करते हैं। सिक्सटी थ्री परसेंट पे है इसकी हेल्थ एंड लेट्स सी बारह परसेंट बोनस भी लिया है मैंने। तो यहाँ पे हम फिफ्टी, सिक्सटी वन परसेंट, भाई स्पेशल थ्री का डैमेज नहीं है यार इस बंदी का। एनीवे कोई नहीं, स्पेशल थ्री पे ज़्यादा डैमेज नहीं फेंक रही है, कोई नहीं, हम चलते हैं यहाँ पे आगे और बढ़ते हैं। एंड फिफ्टी सेवन परसेंट डैमेज दे, दे, दे दिया है मैंने इसको। यहाँ पे मैं रीजन करने का सोच रहा था बट हुआ क्या? ओके, गलती से मैं वापस से ब्लीड भी आ चुका हूँ। मैंने लाइट कॉम्बो अपना लाइट से एंड किया तो मेरा कर्स ऑफ़ ब्लीड भी आ चुका हूँ। जब भी से ब्लीड लगेगा हमें डीजनरेशन मिलेगा। आप लोगों ने देखा अभी यहाँ पे क्या हुआ, मेरे को डीजनरेशन वापस से मिला क्योंकि मैंने इसको ब्लीड लगाया है, इसीलिए मैंने इसको डी इसीलिए मेरे को डीजनरेशन मिल रहा है। जब तक ब्लीड नहीं हटेगा तब तक ओके। यहाँ पे मैं पॉइजन पे हूँ एंड यहाँ पे मैं चाहता हूँ इसका स्पेशल टू वेट कर लूँ। आप लोगों देख रहे हो इसने मेरे को डैमेज काफ़ी ज़्यादा दे दिया है। यहाँ पे इसका एंड करना पड़ेगा। अब ये हुआ एंड इसका। ये फाइट थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट की, लेकिन ये फाइट एट द एंड खत्म हुई। तो चलते हैं गाइज नई फाइट पे। ओके तो गाइस फाइट है नेब्यूला के साथ में, तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये आने वाली है, इसका रीजनरेशन कभी नलीफाई होगा या तो इसकी फ्यूरीज नलीफाई होगी। तो ज़्यादातर हो सकता है कि ये फाइट में अनब्लॉकेबल रहे फ्यूरीज की मदद से, रेज नोड की मदद से। तो क्योंकि नलीफाई या तो इसका रीजनरेशन करेगी या तो ये फ्यूरी नलीफाई करेगी। तो हम यही कोशिश करेंगे यहाँ पे पहले अपना रीजनरेशन कर लें, हम अपनी हेल्थ बढ़ा लें। जैसे कि आप लोगों ने देखा मैंने स्पेशल टू पे ब्लीड के स्पेशल टू पे यहाँ पे अपना रीजन किया, थोड़ा सा सिक्सटी परसेंट हेल्थ है मेरी अभी। यहाँ पे फिर से रीजन करने का मौका मिल चुका है, फिर से रीजन करते हैं हम। सिक्सटी परसेंट हेल्थ ही मेरी एंड मेरी हेल्थ हो चुकी है सेवेंटी टू परसेंट। इसका स्पेशल टू इवेड करना होगा, बहुत ही तरीके से अवेड कर लिया। यहाँ पे थोड़ा ब्लॉक डैमेज मिला बट कोई नहीं, चलेगा मुझे, कोई बात नहीं। यहाँ पे अब मेरा पावर गेन नहीं होगा क्योंकि 20 चार्जेस हो चुके हैं, अब पावर गेन नहीं होने वाला है। चलते हैं कर्स ऑफ हेलफायर पे, ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज हम इसे प्रोवाइड करना चाहते हैं। या अनब्लॉकेबल हो चुकी है तो इंटरसेप्ट करना पड़ेगा, या तो अगर ये हैवी अपना फेंके या स्पेशल फेंके, ओपनिंग हमें दे तो ही हम इसे मार सकते हैं, या तो इंटरसेप्ट करना पड़ेगा। लेकिन इसने अपना स्पेशल टू छोड़ दिया बहुत ही आसानी से। यहाँ पे ओपनिंग तो नहीं मिली बट कोई नहीं, हम इसके स्पेशल से तो हमको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब तक ये हैवी नहीं फेंकेगी तब तक हम इसे मारने नहीं वाले। लेट्स यहाँ तो इंटरसेप्ट करूँगा मैं इसे, कोशिश तो मेरी इंटरसेप्ट करने की है बट ये बंदी, अरे शेट, इसने मेरे को डैमेज दे दिया। कोई नहीं, यहाँ पे चलते हैं ब्ली, अरे इसको मार देते हैं यार जल्दी से जल्दी। अगली फाइट में रीजन करेंगे हम। ये फाइट हुई कंप्लीट, दो चार हिट्स मुझे पड़ी है लेकिन कोई बात नहीं, अगली फाइट में हम रीजन करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे। तो गाइस प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये है, आप सभी लोगों को पता है जैसे ही हम ओमेगा रेड को ब्लीड देंगे इसका डेथ नो डेथ जो होता है और आप वो स्टार्ट हो जाता है और इसने मेरे को मार दिया भाई। कोई नहीं, इसको रिवाइव करने वाला हूं मैं। तो एक बार रिवाइव करके आया हूं मैं, 20 वाला रिवाइव मैंने डाला है इसमें, बाकी हीलिंग्स बॉल डाली है। आप सभी लोगों को पता है अगर मैंने इसे ब्लीड दे दिया तो इसका डेथ फील्ड एक्टिवेट हो जाएगा, जिसकी वजह से इसके स्पोर्ट्स भी लग रहे हैं और डैमेज आप लोग देख ही रहे हो। अरे भाई फिर से मार दिया यार, मैं इसी को रिवाइव करने वाला हूँ। ओके गाइस, फिर से मैं रिवाइव करके लाया हूँ ब्लैक विडो क्लैरवॉयंट को। मैं इसको रिवाइव क्यों कर रहा हूँ बार बार, क्योंकि यही एक बंदी है जो नलीफाई करेगी, फ्यूरीज को अनब्लॉकेबल नहीं होने देगी एंड इस चीज़ का हमें ध्यान, यही इसलिए मैं इसको मैं रिवाइव डाल रहा हूँ बार बार। बाकियों से अगर मैं रिवाइव, बाकियों से अगर मैं खेलूँगा तो यार वो फाइट ना वो बेवकूफ़ी हो जाएगी, क्योंकि मेरी टीम नॉकआउट नहीं होनी चाहिए, मुझे बॉस तक वो चाहिए। तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ इसी को रिवाइव किया जाए, क्योंकि मेरे को ये पाथ इसी से कंप्लीट करना है और किसी से करना ही नहीं है।
तो एनीवे anyway, कोई नहीं अभी हम ध्यान से खेलेंगे। इसने हमको दो बार चकमा तो दे दिया बट कोई नहीं हम यहाँ पे कर्स ऑफ़ हेलफायर डालते हैं ताकि हम इसे ब्लीड दें एंड ब्लीड प्रोवाइड मतलब डैमेज दे। सॉरी ब्लीड बोल रहा था मैं। तो यहाँ पे ये फाइट जल्दी से जल्दी कंप्लीट होने वाली है और ये फाइट कंप्लीट हुई लोग दो रिवाइव के बाद लेकिन कोई बात नहीं बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइट पे। ओके तो गाइस फाइट है मेफिस्टो के साथ में तो हमें जल्दी से जल्दी कर्स ऑफ़ हेलफायर पे जाना पड़ेगा। पहले तो इंसरनेट इम्यून होना पड़ेगा, जब तक इंसरनेट इम्यून नहीं होंगे, हमारा पावर गेन भी नहीं होगा एंड प्लस डैमेज भी मिलेगा। और एक और चीज़ का यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि ये और में अपने इंसरनेट और जो होता है इसका उसमें ये पावर गेन करता है तो हम कोशिश यही करेंगे बार बार इस बंदे का यहाँ पे स्पेशल यूज़ हो और हम आराम से वो बेट कर सके, क्योंकि अगर इसका स्पेशल थ्री पड़ गया तो भाई पावर ड्रेन तो होगा ही होगा, साथ में हेल्थ भी पूरी की पूरी ड्रेन कर लेगा ये बंदा। मैं नहीं चाहता यहाँ पे और रिवाइव मेरे यूज़ हो, क्योंकि बॉस में भी हो सकता है शायद रिवाइव यूज़ हो बट मैं कोशिश ये करूँगा कि वन शॉट में उसे ले लूँ। बट एनीवे कोई नहीं, इसका और ऑफ़ इंसरनेशन जो है यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। दो ओराज हैं इसके यहाँ पे तो पावर गेन होता रहेगा इसका। यहाँ पे मैंने एक और स्पेशल अपना छोड़ा है इंसरनेट का। एंड यहाँ पे ओके रिवाइव नहीं किया ज़्यादा से ज़्यादा, मैंने नलीफाई कर लिए थे ज़्यादा तो। 34 परसेंट पे हेल्थ है स्पेशल टू इसका एक और बार वेट करना पड़ेगा एंड यहाँ पे फिर से इसे मारते हैं। और ऑफ़ इंसरनेशन इसका एक्टिवेट हो चुका है, जिससे कि पावर गेन इसका काफ़ी तगड़ा हो रहा है। आप लोग देख रहे हो यहाँ पे बार बार अपने ये स्पेशल्स यू अरे शिट मैं जल्दी कर दिया भाई। यहाँ पे बार बार अपने स्पेशल्स यूज़ कर रहा है, जल्दी से जल्दी इसको मौका मिल रहा है कि स्पेशल यूज़ कर पाए एंड स्पेशल टू फैक दिया इसमें बहुत ही सही। एआई ने यहाँ पे साथ दिया कि भाई अपना स्पेशल यूज़ कर रहा है बार बार तो इसी वजह से इसको भी आसानी हो रही है, नहीं तो रिवाइव लगाना तो बनता था भाई, ये रिवाइव ले लेता मेरे आराम से। एंड ये फाइट कंप्लीट हुई नाइन परसेंट हेल्थ है अभी भी ब्लैक विडो की। गाइज चलते हैं नेक्स्ट फाइट पे, ये फाइट हुई कंप्लीट। ओके तो गाइस सभी लोगों को पता है कॉर्वस ग्लेव जो है ब्लीड से इम्यून, जब तक इसकी इम्यूनिटी रहती है ये ब्लीड से इम्यून रहता है, तो हमें इसकी ब्यूट पहले इन, जो इम्यूनिटी है वो नलीफाई करनी पड़ेगी। लेकिन फ्यूरीज की वजह से यहाँ पे इसकी इम्यूनिटी नलीफाई तो बिल्कुल भी नहीं होने वाली, बट मैं कोशिश ये करूँगा कि मैं यहाँ पे रीजन कर पाऊँ ताकि हम इसको आराम से मार पाए। एंड इसने मेरे को मार दिया, बट एनीवे कोई नहीं, दूसरा चैंपियन ला के देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाइपेरियन यूज़ किया है, मैं नहीं चाहता एक और रिवाइव मेरा यहाँ पे यूज़ हो। एंड गाइज बॉस फाइट से पहले ये लास्ट पाथ फाइट है, तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे ज़्यादा रिवाइव यूज़ ना हो। आप देख लेंगे, कोई नहीं, अगर अनब्लॉकेबल हो जाता है कोई बात नहीं, एक बार मैनेज कर लेंगे। स्पेशल टू टाइम है, स्पेशल टू मारने का ट्राई रहेगा मेरा, बट स्पेशल थ्री बन गया है यहाँ पे, कोई नहीं। हम इसकी हेल्थ है fifty eight percent, let's see देखते हैं चार फ्यूरीज में कितनी हेल्थ मैं ड्रेन कर सकता हूँ। यहाँ पे ज़्यादा हेल्थ तो ड्रेन नहीं हुई, चार फ्यूरीज थी मेरे पास, तो तीन ही परसेंट हेल्थ ली थी मैंने, बाकी ब्लॉक डैमेज पे दो परसेंट हेल्थ ली है। दो, दो फ्यूरीज इसे मिल चुकी है, आप लोग देख रहे हो यहाँ पे। अन, ओके चार फ्यूरीज हो चुकी है इसकी, तो आप लोग देख रहे हो यहाँ पे। ओहो ये तो अनब्लॉकेबल बन गया, लेकिन मैं इसको कोशिश ये करूंगा, स्टन होना चाहिए था, बहुत ही बढ़िया स्टन हो गया, बहुत ही सही मौके पे स्टन हुआ ये बंदा, वरना यार बैंड बजा देता मेरी। चलो यहाँ, अरे शिट, मैं अपना स्पेशल छोड़ रहा था भाई, अरे मैं अपना स्पेशल छोड़ रहा था भाई, इसने पहले ही मेरे से पहले छोड़ दिया यार इस बंदे ने।
ओहो, मार पड़ गई यार हाइपेरियन को। ले एनीवे कोई नहीं, यहाँ पे ज़्यादा हेल्थ इसकी भी नहीं है। ओके मैं मर गया, कोई नहीं, नया नया फाइटर लाते हैं एंड उसी से लड़ेंगे। ओके तो गाइज़ दूसरा चैंपियन मैं लेके आया हूँ निक फ्यूरी को। यहाँ पे एक हैवी देना है मुझे एंड ब्लीड मेरे को पता है ये ब्लीड इम्यून होता है बंदा, लेकिन अगर हम इसे हैवी फेंकेंगे तो ये बंदा मर जाएगा जल्दी से जल्दी। एंड ये फाइट हुई कंप्लीट कोई बात नहीं, इसे मेरा Black Widow and Hyperion down किया कोई बात नहीं, अब हमारी बॉस फाइट है तो उस पर फोकस करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे बॉस फाइट शुरू होने वाली है, लेकिन उससे पहले हमें एक चांस मिलेगा अपना चैंपियन स्वाइप करने का। लेकिन मैं नहीं चाहता यहाँ पे चैंपियन स्वाइप हो मेरा तो मैं यही टीम रखने वाला हूँ, मैं चैंपियन स्वाइप नहीं करने वाला। ब्लैक विडो मैंने इसलिए रखा है क्योंकि सिनर्जी बन रही है टेन परसेंट अटैक रेट बढ़ जाएगा तो इसलिए मैं यहाँ पे कोई भी यहाँ पे चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, स्किप करने वाला हूँ मैं। तो जल्दी से जल्दी चलते हैं बॉस पे। ओके तो गाइस बॉस फाइट शुरू हो गई है मतलब आ, आने वाली है। यहाँ पे क्या लगा है अटैकर गेन्स वन पावर जब भी इसके ये स्पेशल यूज़ करेगा हमें एक बार ऑफ़ पावर मिलेगा और इसका पावर गेन 50 परसेंट ज़्यादा है जब भी इसका हेलमेट एक्टिवेट होगा और जब भी कुछ ये पॉइजन हमें लगा सकता है जब भी इसके आठ गैसेस से ज़्यादा होगा तो हमें पॉइजन लगा देगा जिसकी वजह से यहाँ पर हमें पॉइजन इम्यून भी चाहिए। लेकिन कोई नहीं हम पहले हल्क बस्टर से इसे मारने का ट्राई करते हैं। लेट्स सी देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। एंड वो वाला नोड जो ऊपर वाला नोड था मैंने पढ़ा नहीं यार। एक मिनट, ये मिस कैसे हुआ यार? मैंने पढ़ अबे ये फ़िल्टर क्या फॉल्टर लग रहा है मुझे कैसे? एक नोट यार मैंने पढ़ा नहीं, शायद उसी वजह से तो नहीं है ये। अबे मुझे फॉल्टर क्यों लग रहा है भाई? मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ। क्या हो गया भाई? क्या दिक्कत है? अरे मैंने डैमेज भी तब दिया है इसको जब इसने स्पेशल वन छोड़ा था। शिट मेरे को रिफ्लेक्ट होने वाला है सारा का सारा यार। भाई डैमेज देखो मेरे को कितना हुआ। एंड मेरे को ये फॉल्टर क्यों लग रहा है भाई? मिस क्यों हो रहा है? एनीवे मैं इसका एक बार नोट पढ़ लूँ फिर से यार। मैं मैंने एक बार पढ़ा नहीं नोट इसका अच्छे से। जल्दी जल्दी में मैंने नोट ही नहीं पढ़ा इसका एक। क्या था नोट यार? टनल विजन क्या है? When the attacker perform the same action twice in a row they do not have a they will have a falter debuff okay मतलब हमें अगर हम बेसिक मतलब जब भी कोई सेम तरीके का अगर कॉम्बो यूज़ करते हैं, हमें फॉल्टर मिलेगा। भाई, इसी वजह से मेरा हल्क बस्टर गया। नहीं तो यार तगड़ा डैमेज फेंकता मैं इसे। तो हम मीडियम यूज़ करेंगे, मीडियम लाइट मीडियम यूज़ करेंगे एंड हैवी यूज़ करेंगे बार बार medium light and medium use करेंगे ताकि हमें फॉल्टर डिबफ ना मिले। और हाँ निक फ्यूरी में एक और चीज़ ये ये है कि अगर हमारे 10 चार्ज हो जाते हैं तो हम मिस भी नहीं करेंगे। तो इसका स्पेशल टू पे मैं कोशिश करूँगा इसे जाने की बार बार। यहाँ पे हमें फॉल्टर मिला है तो मुझे एक बार पैरी करना होगा इस पर एंड मैंने यहाँ पे शिट मेरे को मिस थ्रो करना चाहिए था अपना अटैक क्योंकि मिस हो जाता ना वो।
ओके यहाँ पे ये बढ़िया है कि मैंने अटैक मीडियम लाइट मीडियम बढ़िया। एंड मैं हैवी फेंक दूँगा बीच बीच में ताकि ब्लीड्स ज़्यादा ज़्यादा लगे इस बंदे को। एंड यहाँ पे पॉइजन मेरे को लगने वाला है थोड़ी ही देर में, क्योंकि पॉइजन वाला भी नोड था इस बंदे पे एक बार तो। एंड पावर ड्रेन लग चुका है तो मैं यहाँ पे हील तो कर रहा हूँ बट पावर ड्रेन हो रहा है तो वो थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। यहाँ पे मैंने हैवी फेंक दिया एंड यहाँ पे मुझे एक मीडियम लाइट मीडियम को कॉम्बो फेंकना है और हैवी बार बार फेंकना है ताकि आ, हमें फॉल्टर ना लगे। बट फॉल्टर लग रहा है क्योंकि हम ब्लॉक कर रहे हैं बार बार सेम चीज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे फॉल्टर इसी वजह से लग रहा है। एंड ये स्पेशल वन पे इसे मारा नहीं जा सकता वरना ये रिफ्लेक्ट कर देगा। कोशिश मेरी यही है कि स्पेशल टू पे इसे बार बार भेजूँ बट ये बंदा बट ये बंदा जो है बार बार अपना स्पेशल वन ही फेंक रहा है। तो लेट्स ट्राई कि स्पेशल टू पे जाए ये बंदा एंड पावर ड्रेन हो जाएगा मेरा। बट एनीवे मेरे को पॉइजन लग चुका है यहाँ पे तो ये थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है पॉइजन बट कोई नहीं फॉल्टर लगेगा तो थोड़ा बहुत रीजन भी होगा। स्पेशल थ्री इसका एक्टिवेट होने वाला है स्पेशल टू फैक भाई जल्दी से जल्दी इतना टाइम नहीं है भाई। स्पेशल टू फेंक पावर ड्रेन कर, कोई बात नहीं थोड़ा हील भी हो जाऊँगा। फैक स्पेशल टू भाई मेरे, कितना परसेंट हेल्थ रह गई है इसके? सिक्सटी एट परसेंट हेल्थ रह गई है। अबे फैक भाई, कितनी कोशिश कर रहा है भाई मेरे को स्पेशल थ्री मारने का ये। एनीवे यहाँ पे पॉइजन भी लग गया पावर ड्रेन भी लग गया फॉल्टर भी लग गया तो भाई बहुत सारे डिबफ्स लगे हैं एंड उसकी वजह से मेरी हेल्थ भी डाउन हो चुकी है। स्पेशल टू टाइम है यहाँ पे स्पेशल टू फेंकते हैं एंड यहाँ पे मैंने स्पेशल टू फेंका बट इसने मेरे को इंटरसेप्ट किया स्पेशल इंटरसेप्ट किया तो मिस होने वाला है यहाँ पे। एंड ये देखते हैं ओके मैं मिस नहीं कर रहा हूँ। ओके फाइव फाइव चार्जेस के बाद ही मिस नहीं होता है। मैं भूल गया था सॉरी टेन चार्जेस बोल रहा था मैं। यहाँ पे फाइव चार्जेस के बाद मिस नहीं होगा एंड पॉइजन लगा है जिसकी वजह से मेरी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा ड्रेन हो रही है। बट यहाँ पे स्पेशल टू फेंका इसने फॉल्टर लगा है तो थोड़ा बहुत रीजन करूँगा पावर ड्रेन भी हो गया मेरा। एंड लेट्स ट्राई कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसे डैमेज दे फोर्टी परसेंट हेल्थ पहुँचा दी है मैंने इस बंदे की। एंड स्पेशल वन आप सभी लोगों को पता है कि स्पेशल वन पे, अरे शिट मैंने मार दिया इसे स्पेशल वन पे एंड मैं मरने वाला हूँ तो इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज देने वाला हूँ इसे। ओके मेरे को पता था रिफ्लेक्ट होगा बट एनीवे कोई नहीं, दूसरा चैंपियन लेके आते हैं। ओके तो गाइस वॉरलॉक बचा हुआ है हमारा अभी 39 परसेंट हेल्थ है इसकी, यहाँ पे हम इस पे हैवी बेट कर सकते हैं मीडियम लाइट मीडियम फेंकना है हमें हैवी फेंकते हैं पहले तो। यहाँ पे ये फेंका मैंने हैवी एंड यहाँ पे ब्लॉक कर लेते हैं सबसे पहले फॉल्टर लग चुका है मेरे को। तो मैं रीजन तो बिल्कुल भी नहीं करूँगा क्योंकि रोबोट है तो रीजन तो बिल्कुल भी नहीं होगा। एंड यहाँ पे यहाँ पे मैं डैमेज देता हूँ मीडियम लाइट मीडियम यही करना पड़ेगा ताकि फॉल्टर ना लगे हमें। एंड फॉल्टर अगर बीच में लग जाता तो इसे मौका मिल जाएगा हमें मारने का, वो मैं नहीं चाहता। एंड यहाँ पे स्पेशल टू अगर मैं फेंकता हूँ, इससे आर्मर ब्रेक होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, इसका पावर गेन जो है वो कम हो जाएगा। यही चीज़ तो मेरे को चाहिए, पावर गेन ज़्यादा से ज़्यादा ना हो इस बंदे का। एंड स्पेशल टू टाइम है यहाँ पे, स्पेशल टू फेंका मैंने मीडियम लाइट मीडियम कॉम्बो देके एंड फिफ्टीन परसेंट हेल्थ रह गई है इसकी, डाउन होने ही वाला है बंदा। एंड स्पेशल वन इसने वापस से अपना फेंक दिया एंड वही चीज़ हमें अवॉइड करनी है। फॉल्टर लग चुका है यहाँ पे, फॉल्टर पहले फेंकते हैं अपना एंड यहाँ पे अब मार सकते हैं हम इसे क्योंकि स्पेशल वन का रिफ्लेक्शन जो है वो चला गया है। एंड अब इसे हैवी फेंक देते हैं एक ब्लीड मिल रहा है इसे, ठीक है, बढ़िया है, ब्लीड मिलते रहे भाई। आ, मुझे लग रहा है कि डैमेज रिफ्लेक्ट होगा क्योंकि डैमेज ओवर टाइम दिया था ना हमने। ओके हुआ, रिफ्लेक्ट हुआ, मुझे ब्लीड का डैमेज जो है वो रिफ्लेक्ट हुआ। ओके यहाँ पे आ, अब मार सकते हैं स्पेशल टू हम अपना। ओए भाई हैवी देने वाला था, बहुत ही तरीके से मैंने अवॉइड कर लिया यार, वरना पड़ जाती। ओके फाइव परसेंट हेल्थ है इसकी। हैवी वेट करते हैं, स्पेशल आर्मर ब्रेक दो मिले हुए हैं तो हैवी फेंकते हैं यहाँ पे। एटीन के का हैवी एंड ये डाउन हो चुका है हमारा बॉस। टोटल दो रिवाइव्स लगे हैं इस क्वेस्ट में, वो भी पाथ में लगे थे। तो गाइज ये फाइट हुई कंप्लीट, 6.3.5 हुआ कंप्लीट। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो लाइक जरूर करो, चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। मिलूंगा जल्दी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो।